जै बाबा सांक्री जी आज हम जा रहे हैं बाबा सांक्री जी के टेंपल में जो मीर गाउं में पढ़ता है तसील पंचैरी डिस्टिक उधमपूर जूटी आफ जम्मु एन कश्मीर उधमपूर से लगबग 35-40 किलो मिटर की दूरी पे ये एक स्टेशन है और काफी अच्छा स्टेशन है जहां पे आप जा सकते हो काफी अच्छा रोड है और काफी अच्छे पहाड नेचर का पूरा मज़ा लीजिए वहां जाके देखिए आस्मान की और काफी उच्छाई पहर है ये थी कुद्रत मेरी तनहाई को मेरी तनहाई को इतनी ठीकर है मेरी कुद्रत को जगाते रहते हैं कुद्रत को जगाते रहते हैं रात बर सतारे मेरे लिए कुद्रत का अजब हाल है कैसा ये जमाना है कैसा ये जमाना है रोना भी जरूरी है आसू भी शुपाना है हीमत बढ़ानी है तुछ नोतियों को सभी कार करो सफलता तुमारी कदम चुमेगी बस तुम परियास करो कौन कहता है कि खुदा दिखाई नहीं देता एक वो ही तो देखता है जब कोई दिखाई नहीं देता अब बस हम पहुंचने वाले हैं अभी पहुंच चुके हैं ये बादल गाड़ी पार कर ली है हमने जे नीचे का रोड जी रोड से हम अभी जहां पहुंचे हैं बस थोड़ा सा रास्ता है पैदल उपर की तरफ इस साथ में स्कूल है गौर्वेंन मिडल स्कूल संकरी जयाम संकरी देवता जया बाबा संकरी जी टेम्पर जी में हों चुके हैं यजआ बहां का गृवंड जहां पर मेला लगता है तीन दिन का जहां पे मेला होता है जो की अगस्त और सेटमबर में आता है यह नीचे का गाउं काफी खूब सूरत जगा पे है खूब सूरत यह संक्री देवता टेंपल देव मारे फ्रेंड्स देखो पहाड़ हुआ हुआ है अब अजय गड़ी जो यह पत्थर है बोलते हैं कि जिस पे देपता बावा जी की करीपा होती है वो ही इस गड़ी को उठा सकता है बोलते हैं कि जो बावा सांक्री जी है इन में शिप जी और पारवती जी का रूप है जहां पर काफी दूर दूर से लोक आते हैं और अपनी मौनो कामना मागते हैं और जे जो बावा सांक्री जी है ये उनकी मौनो कामना पूरी करते है मेरा जई के नहीं इस एरिया को ज़्यादा से ज़्यादा परमोड करो थैंक यू